हेलो फ्रेंट्स तो देखिए आभी तक की एक बहुत बड़ी खबर निकलके आई है आप सभी स्टूडेंट बे सब्री सिंतजार कर रहे थे जितने भी हमारे इस्टूडेंट है तो सबसे पहले हम आपको बता दे ज्यादा हम आपका टाइम नहीं लेंगे बस तोला सा दो से सबसे बड़ी ज्यादा इंपॉर्टेंट का यह सबसे बड़ी खबर क्या है आपके प्रैक्टिकल को लेकर है आपके प्रैक्टिकल का डेट जो है वो आ चुका है क्लाश 12 के प्रैक्टिकल का डेट आ चुका है और आज हम आपको उसी चीज के बारे बताने चलना है तो जैसा कि मुझे मैसेज मिला है न जी तो फड़ा फड़ा हम आपको पहले तो मैसेज बता जेते हैं कि कहां पर और और किस जिले का पेपर पहले होगा तो देखे पेपर आपके प्रेक्टिकल दो चरडों में हैं ठीक है जी दो चरडों में पहला चरड पहला चरड आपका 21 जनवरी से लेकर 28 जनवरी तक ठीक है जी यानि आपके आठ दिन में आपके ये पेपर बन रहे हैं प्रेक्टिकल के डेट आपके 21 जनवरी से 28 जनवरी यानि 8 दिन में और दूसरा चरड आपका कब हो रहा है जी दूसरा जरड आपका 29 जनवरी पांच फर्वरी तक पांच फर्वरी ये दू चरडो में आपका पेपर हो रहा है पहला चरड एक गई जनवरी से 28 जनवरी और दूसरा 29 जनवरी से पांच फर्वरी अब आपको होगे सर हमारा किस में है हम किस जिले में आ रहा है और हमारा पेपर कब होगा तो चलिए फटा फट उसको बता दे जो 21 जनवरी से 28 जनवरी के बीच है उनक में आपका मंदल का नाम आगरा है आगरा सहारनपूर आगरा है सहारनपूर है बरेली है बरेली लखनव आपका जहासी चित्रकूट फैजाबाद आजमगर उसके बाद आपका देवी पाटम देवी पाटम पाटन है जी ठीक है देवी पाटन तथा बस्ती यह आपका पहले चरण का है और दूसरे चरण के जो मंदल आ रहे है उसमें कौन कौन से मंदल अपके लोग आ रहे है तो उसमें आप ले लिजिए अलिगर अलिगर मेरट मुरादाबाद अलिगर मेरट मुरादाबाद कानपूर प्रयाग राज मिरजापूर वाराडसी तथा गोरखपूर तथा गोरखपूर तो ये इतने मंदल है जी और इनका किस मंदल में आप हैं अपना डेट देखती जी एक कई जनौरी से 28 जनौरी और 29 जनौरी से 5 फ़र ये आपका डेट है और आप जिस मंदल में है अपनी तैयारी में लग जाईए और फाइल प्रेटिकल का चार्ट पेपर सारा तयार करीजेगा और यदि आपको ऐसे ही जनकारी चाहिए तो हमारे साथ वाटसप्ट ग्रूप से जुड़िए और चैनल पर पहली बार जुड़िए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके आपको बता देंगे और कुछ अगर आपको लगे कि सार इसमें कुछ यह चीज नहीं समझाया तो फिर से मुझे कमेंट कीजिएगा साथ चैनल आपको बताएंगे और ऐसे सब्सक्राइब जरू करेजिएगा तो अबिता के लिए बस इतना ही थैंक्स